दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने सफलता पाने के बाद वर्तमान यूपी बीजेपी के अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह को मंत्री बना दिया। स्वतंत्र देव सिंह की योगी सरकार में मंत्री बन जाने के बाद नया प्रदेश अध्यक्ष चुना जाना है। हालांकि बीजेपी का नया प्रदेश अध्यक्ष कौन होगा, इस पर अभी सस्पेंस बरकरार है, लेकिन यह सस्पेंस आज अट्ठाईस मई को खत्म हो सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भाजपा आज यूपी बीजेपी के नए अध्यक्ष की घोषणा कर सकती है। दरअसल रविवार उनतीस मई को प्रदेश की राजधानी लखनऊ में भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश कार्य समिति की बैठक होनी है। इस बैठक से पहले नए पार्टी की प्रदेश कार्य समिति की बैठक होनी है। इस बैठक से पहले प्रदेश अध्यक्ष की घोषणा हो सकती है। ऐसा कहा जा रहा है कि पार्टी दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए अपने नए अध्यक्ष के नाम का ऐलान करेगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक यूपी बीजेपी कार्य समिति की बैठक से एक दिन पहले पार्टी के महामंत्रियों की बैठक बुलाई गई है। ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि आज नए प्रदेश अध्यक्ष के नाम की घोषणा हो सकती है। पार्टी ऐसे चेहरे पर दावा लगाना चाहती है जो पार्टी की नीतियों को निचले स्तर तक ले जाने में कामयाब हो। ऐसे में स्वतंत्र देव सिंह के उत्तराधिकारी के नामों पर कयासों का बाजार गरमाया हुआ है। यूपी के राजनीतिक गलियारे में भी भाजपा प्रदेश अध्यक्ष के नाम पर खूब चर्चा हो रही है। कयास लगाए जा रहे हैं कि डॉक्टर दिनेश शर्मा के अलावा श्रीकांत शर्मा, हरीश द्विवेदी और दो सांसदों के नाम खूब चर्चा में हैं। वहीं यह भी माना जा रहा है कि राज्य में पार्टी संगठन में भी बदलाव होंगे। Bureau report, I P N.